उसमें लिखा है कि उन दिनों में वह पहाड़ पर प्रार्थना करने के लिए गया और परमेश्वर से प्रार्थना करने में सारी रात बिताई। जब दिन हुआ तो उसने अपने चेलों को बुलाकर उनमें से बारह चुन लिए और उनको प्रेरित कहा। बाइबल कहती है प्रभु यीशु मसीह ने सारी रात प्रार्थना की, पहाड़ पर प्रार्थना करने के लिए गए और सारी रात प्रार्थना करते रहे, क्योंकि दिन को परमेश्वर को चेलों को चुनना था। तो एक इंपॉर्टेंट काम परमेश्वर ने करना था। परमेश्वर ये नहीं चाहते थे कि वो चर्च को, कलीसिया को, लोगों को, क्योंकि प्रभु जानते थे कि उनका एक लिमिटेड टाइम है जो उन्होंने जीना है और उसके बाद क्रूस पर चढ़ना है, मरना है और फिर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठना है, फिर चालीस दिन प्रीच करना है और उसके बाद इकतालीसवें दिन स्वर्ग पे चले जाना है और फिर उसने लेने आना है। ये परमेश्वर को मालूम था। तो परमेश्वर जानते थे कि उसके जाने के बाद वो वो चेले काम करेंगे जिन्होंने परमेश्वर से सीखा है। इसलिए अगर आप बाइबल को ध्यान से पढ़ेंगे तो परमेश्वर ने कुछ महीने ही लोगों के साथ उनको चंगा करते हुए और उनको प्रीच करते हुए बिताए। कुछ लोग चौंतीस दिन कहते हैं, हम दो महीने भी लगा लें, और बाकी के साढ़े तीन साल उसने चेलों को ट्रेंड करने के लिए, चेलों को सिखाने के लिए बिताए, क्योंकि परमेश्वर ये जानते थे कि अब ये मेरा सुसमाचार चेले आके लेके जाएंगे। तो परमेश्वर ये जानते थे कि मैं चर्च को कमजोर लीडर ना दूं, डाइवर्टेड लीडर ना दे दूं, शारीरिक अगुवे ना दे दूं, गलत अगुवे ना दे दूं। तो परमेश्वर ने अपने डिसीजन को सही करने के लिए सारी रात प्रार्थना की। लेकिन आज का विश्वासी जब पता है कि सुबह एक बड़ी अच्छी डील करने के लिए जाना है, रात को वो मोबाइल पे लगा होता है और दो बजे व्हाट्सएप चला के, फेसबुक चला के, सारे दोस्तों को इंस्टाग्राम पे चेक करके फिर वो सोता है और फिर लाइफ में गलतियां करता है और फिर इल्जाम दूसरों पे डालता है, यार ये बंदा गलत मिल गया लाइफ, यार मेरा पार्टनर गलत मिल गया, बिजनेस पार्टनर सही नहीं मिलिया मैनू, यार मैनू उन्हें धोखा दे दिता। जीसस जानते थे कि अपना फेलियर किसी के ऊपर डालने के बजाय ये अच्छा है कि मैं सारी रात परमेश्वर से प्रार्थना करूं और परमेश्वर से अगुवाई को मांगूं और अपने डिसीजंस के ऊपर परमेश्वर की अगुवाई को लूं ताकि मैं कोई भी गलती ना करूं।
हालांकि उन बारह चेलों में से एक व्यक्ति शैतान था, यहूदा इस्करियोती, लेकिन वो भी परमेश्वर की इच्छा के नीचे ही था कि उसका चेला ही उसे पकड़वाएगा, उसका प्रेम करने वाला, उसको चुंबन देने वाला, किस करने वाला चेला ही उसे पकड़वाएगा। लेकिन आज कितने विश्वासी हैं जो अपनी लाइफ के इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने हो तो वो प्रार्थना के साथ जाते हैं। आपके बच्चों को कौन से स्कूल में डालना है, ये प्रार्थना का विषय है। आपको किस जगह पर कैसे सेवकाई करनी है, प्रार्थना का विषय है। इस सेवकाई को करने से पहले, इस सेवकाई को शुरू करने से पहले मैं लंबी लंबी रातों प्रार्थनाओं में रहा हूं कि मुझे किस तरह से शुरुआत करनी है, कहां करनी है, मुझे कुछ मालूम नहीं था। बाइबल कहती है प्रार्थना छुटकारे को लेके आती है, लेकिन आज कितने विश्वासी हैं जो प्रार्थना करते हैं? अक्टूबर महीना एक बहुत स्पिरिचुअल महीना है और सबसे इंपॉर्टेंट महीनों में एक है आप लोगों के लिए। मैं आपको बता रहा हूं स्पिरिचुअली, मैं इसमें डिटेल में नहीं जाना चाहता। लोग जादू और टोनों के नीचे रहते हैं इन महीनों में, लेकिन इन्हीं महीनों में परमेश्वर का आत्मा भी आपकी लाइफ में बड़े काम करना चाहता है। तो ये थर्सडे को, जो अभी थर्सडे आ रहा है, दो दिन तीन दिन बाद, हम फुल नाइट Prayer करेंगे आठ बजे से लेके शाम के सुबह चार पांच बजे तक। इस थर्सडे मैं यहीं पे होऊंगा आपके बीच में। और जैसे ही आप उस नाइट Prayer में होंगे और घुटनों में हम प्रार्थना करेंगे, आठ नौ घंटे फायर Prayer होगी, हीलिंग Prayer होगी, सब होगा, टाइम इनफ होगा हमारे पास। आप देखेंगे कि जो स्पिरिट है, Prayer की स्पिरिट है, वो आपकी लाइफ में वापस आ रही है। आप देखेंगे क्योंकि ये स्पिरिट, ये प्रार्थना की जो आत्मा है, इसकी कमी है विश्वासियों के अंदर।
देखेंगे कि ये स्पिरिट।
बहुत लोग ये जानते हैं कि प्रार्थना करने से वो छूट जाएंगे, लेकिन जब भी वो प्रार्थना करने के लिए बैठते हैं, शैतान पूरी तरह से उन पे फाइट करता है। आपके परिवार के बीच से होके, आपके शरीर के बीच से होके, इच्छाओं के बीच से होके, आपको जब प्रार्थना करने का समय होता है, हर तरह के नेगेटिव ख्याल आपके मन में आता है, हर तरह का अविश्वास आपके मन में आता है। तो मैं भी ये क्वेश्चन करना चाहता हूं कि जब आप प्रार्थना करने के लिए बैठते हैं तभी ऐसा क्यों होता है? आप टीवी देखने के लिए बैठते तब ऐसा क्यों नहीं होता?
जब आप प्रार्थना करने के लिए बैठते हैं तभी अविश्वास मन में क्यों आता है, तभी शैतान मन में क्यों आता है, तभी नेगेटिव बात मन में क्यों आती, तभी पाप मन में क्यों आता है? ऊंची आवाज में हालेलुया बोलो जरा। मैंने एक क्वेश्चन किया आपसे, मैंने कहा अगर आप लोगों को प्रार्थना करने के टाइम पे ही शैतान तंग करता है तो ऐसा क्यों है?
क्वेश्चन किया आपसे, मैंने कहा अगर
क्योंकि शैतान को मालूम है प्रेयर में छुटकारा है। उसको पता है कि प्रेयर के द्वारा ही आप अगले लेवल तक जा सकते हो। उसको पता है कि प्रेयर के द्वारा ही आप ऐसे डिसीजन ले सकते हो जो आप अपने दिमाग से कभी नहीं ले, ले पा रहे थे। क्योंकि उसको पता है कि जब आप प्रेयर करेंगे तो परमेश्वर आपकी स्पिरिट में आपकी अगुवाई करेगा। झट से आपको अंदर एक लाइट की तरह जगता है, जैसे लाइट जगती है ना एकदम कमरे में, वो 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 मोमेंट एक लाइट की तरह होता है। जस्ट आपकी स्पिरिट में ऐसे आता है लाइट की तरह, और आपको मालूम होता है कि परमेश्वर ने आपसे बात की है। लेकिन ये सारी चीजें प्रार्थना में होती हैं और वचन पढ़ने के दौरान होती हैं, जब आप प्रार्थना वाले स्थान में होते हैं और आप वचन पढ़ते हैं। आप जानते हैं बाइबल में लिखा है कि प्रभु यीशु मसीह के कोड़े खाने से आप लोग चंगे हुए, लिखा है कि नहीं लिखा? तब भी कुछ विश्वासी बीमार रहेंगे। ऐसा क्यों? अगर यीशु मसीह के कोड़े खाने से हम चंगे हुए हैं, अगर हमारे परमेश्वर ने प्राइस पे कर दिया है, मूल्य अदा कर दिया है, तो फिर भी बीमार बीमारी क्यों? बीमारी इसलिए क्योंकि बाइबल का वचन कभी भी अपने आप पूरा नहीं होता। जिस तरह इंडिया का संविधान जो आपको ताकत देता है, जो ये कहता है कि जब आपने एक प्रॉपर्टी के पैसे पे कर दिए और वो प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री आपके नाम के ऊपर है तो कोई दूसरा उस पर कब्जा नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी लोग कब्जा कर लेते हैं, हाँ या ना? फिर आप क्या करते हैं? आप कोर्ट में जाते हैं, आप कोर्ट में जाके बोलते हैं जज साहब को, जज साहब आपके संविधान में लिखा है कि ऐसा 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 लॉ है, इस लॉ के मुताबिक ये मैं इस प्रॉपर्टी का मालिक हूं, कागज मेरे नाम पे हैं। तो वो जज डिसीजन देता है, जब सब कुछ जांच परख लेता है कि उस बंदे को बाहर निकाला जाए। लेकिन अगर आप केस नहीं करेंगे तो वो बंदा जो है वो आपकी प्रॉपर्टी के ऊपर कब्जा किए रहेगा। आप रोते रहिए, आप करलाते रहिए, आप भीख मांगते रहिए, आप रेंट पे रहते रहिए, आप कुछ भी करते रहिए, नुकसान झेलते रहिए, लेकिन ये सारी चीजें आपका छुटकारे का कारण नहीं बन सकती जब तक आप केस नहीं करेंगे। उसी तरह से आपको परमेश्वर के वचन जो बाइबल में लिखे हैं अपने आप से कभी भी पूरे नहीं होंगे जब तक आप इन वचनों को लेंगे नहीं।
जब 2005 में बीमार था, जब मैंने आपको अपनी बाइबल, पहली बाइबल दिखाई थी, तो वो कहीं-कहीं से काली है, कहीं-कहीं से वो येलो है। क्यों? क्योंकि मेरे सिर पे जब मेरे को मेंटली अपसेट के अटैक होते थे तो बहुत सारा अनॉइंटिंग ऑयल मेरे सिर पे लगा रहता था। तो जब वचन मेरे सामने आता था, जहां हीलिंग होती थी, जहां कोई छुटकारे का वचन होता था, तो मुझे रोना आता था और मैं बाइबल को पकड़ के ऐसे सिर पे लगाता था, वो तेल लग, लगता था पेपर्स के ऊपर, वो काले हो जाते थे। तो मैं प्रभु से पूछता था कि परमेश्वर तेरे वचन में लिखा हुआ है, मैंने थोड़ी लिखा है, ये वचन मैंने थोड़ी बनाया है, तेरे वचन में लिखा हुआ है धर्मी का वंश बचाया जाएगा, तेरे वचन में लिखा हुआ है कि तेरे कोड़े खाने से मैं चंगा हो चुका हूं, तेरे वचन में लिखा हुआ है, अब ये तेरा वचन मेरी जिंदगी में पूरा हो। अपने आप कुछ नहीं होगा। पेंटिकोस्ट के दिन चेले प्रार्थना कर रहे थे। क्या प्रार्थना कर रहे थे? जब पवित्र आत्मा उतरा, मैंने लोगों को पूछा, मैं लोगों को पूछता हूं क्या प्रार्थना कर रहे थे कि पवित्र आत्मा उतरा? कहते जी प्रार्थना कर रहे थे कि परमेश्वर तेरा आत्मा उतरे। मैंने कहा ऐसा तो नहीं लिखा बाइबल में। वचन कहता है, उन्होंने पुराने नियम का वचन निकाल के योएल नबी की पुस्तक निकाली और कहा प्रभु तेरे वचन में लिखा है अंत के दिनों में तू अपना आत्मा सब मनुष्यों के ऊपर उंडेलेगा, अब तू अपने लिखे हुए वचन के अनुसार अपना आत्मा दे। जब परमेश्वर आपको लिखे हुए वचन से प्रार्थना करते हुए देखता है तो वो आपकी प्रार्थना मोड़ सकता है, खाली भेज सकता है, लेकिन वो अपने लिखे हुए वचन के बीच से की गई प्रार्थना को खाली नहीं भेजता। कितने मेरी बात को समझ रहे हैं? जब आप जज को बोलते हैं जज साहब इसको छोड़ दीजिए, ये अपनी मां का एक लौता बेटा है, इसकी मां मर जाएगी, तो जज इस बिहाफ पर गुनहगार को छोड़ता नहीं है। आप कुछ भी मत बोलिए जज को, ये अकेला बेटा है कि इसकी मां के चौदह बच्चे हैं, छोड़ दीजिए। आप ये बताइए जज को कि ये प्रूफ है जी, ये निर्दोष है, जज और कुछ नहीं पूछेगा, उसको छोड़ देगा, हाँ या ना? उसी तरह से आप परमेश्वर को धमकियां देते हैं, प्रभु मेरा अभी, मेरे, मेरे, मैं तो अभी जवान हुई हूं। आप धमकियां देते हैं प्रभु मेरा बच्चा अभी छोटा है। आप धमकी देते हैं प्रभु मेरे पास पैसा नहीं है तो मेरी माँ को कैंसर कैसे हो सकता। आप धमकियां देते हैं, उसका कोई भी असर परमेश्वर पे नहीं होगा, क्योंकि वो लिखे हुए वचन से बीच में से जो प्रार्थना की जाती है उसको वो सुनता है और उत्तर देता है, क्योंकि वो अपने वचन का इनकार नहीं कर सकता।